Microsoft PowerPoint 2010 Introduction. आज से कुछ अर्सा पहले जब हम अपनी कोई चीज़ प्रेजेंट करते थे, मसलन अगर हम अपने कुछ आइडियाज़ को प्रेजेंट करना चाहते थे तो हम वाइट बोर्ड या ओवरहेड प्रोजेक्टर वगैरह पर प्रेजेंट करते थे। इसमें हमें कई मुश्किलात का सामना करना पड़ता था।
व्हाइट बोर्ड पर प्रेजेंट करने के लिए हम एक वक्त में अपना तमाम मटेरियल नहीं लिख सकते थे।
वाइट बोर्ड पर अपने आइडियाज़ लिखना काफ़ी दिक्कत तलब काम था। ये काफ़ी मुश्किल होता था कि हम बोर्ड पर लिखें भी और साथ साथ प्रेजेंट भी करें।
ओवरहेड प्रोजेक्टर का एक मसला ये था कि इसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में काफ़ी मुश्किल पेश आती थी।
ट्रांसपेरेंसीज को इसके मुताबिक सेट करना पड़ता था। ट्रांसपेरेंसीज को बदलने में भी टाइम लगता था।
लेकिन आजकल ऐसा नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर ने जहाँ हमारी बहुत सी मुश्किलात को दूर किया है, वहाँ हमारे लिए ये मुश्किल भी हल कर दी है।
अगर हम मार्केट में नज़र दौड़ाएँ तो ऐसे बहुत से टूल्स और सॉफ्टवेयर्स हैं जिनकी मदद से हम अपनी प्रेजेंटेशन को बेहतर तरीके से तैयार कर सकते हैं। लेकिन हम जिस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करेंगे वो Microsoft PowerPoint है, जो कि किसी भी किस्म की प्रेजेंटेशन को तैयार करने के लिए एक मुफीद सॉफ्टवेयर है। आइए अब हम देखते हैं कि इसको किस तरह इस्तेमाल किया जाता है।
डेस्कटॉप पर आपको सबसे नीचे एक बार नज़र आ रही है, जिसे हम टास्क बार कहते हैं।
टास्क बार पर आपको बाएँ जानिब कॉर्नर पर ये एक बटन नज़र आ रहा है, जिस पर स्टार्ट लिखा हुआ है या विंडोज़ का आइकॉन बना हुआ है। इस बटन पर क्लिक करते हैं।
जैसे ही हम इस बटन पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए, आपके सामने एक मेन्यू ओपन हो गया है। इस मेन्यू में आपको एक आइकॉन ऑल प्रोग्राम्स के नाम से नज़र आ रहा है।
जैसे ही हम ऑल प्रोग्राम्स के आइकॉन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक और मेन्यू ओपन हो गया है।
इस मेन्यू में आपको एक फोल्डर Microsoft ऑफ़िस के नाम से नज़र आ रहा है।
जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक और मेन्यू ओपन हो जाता है, जिसमें आपको Microsoft PowerPoint के नाम से एक आइकॉन नज़र आ रहा है।
अब हम Microsoft PowerPoint पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए, आपके सामने प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन यानी PowerPoint 2010 ओपन हो जाती है।
Microsoft PowerPoint 2010।
एक ऐसा प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए हम डायनेमिक स्लाइड प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। डायनेमिक स्लाइड प्रेजेंटेशंस जिसमें हम एनिमेशन, टेक्स्ट, आवाज़, तस्वीर और videos को शामिल कर सकते हैं।
ऑब्जेक्टिव्स। इस लेसन में हम सीखेंगे Microsoft PowerPoint 2010 की एनवायरनमेंट कैसी है,
बैक स्टेज व्यू क्या होता है,
रिबन और क्विक एक्सेस टूल बार क्या होते हैं।
एक नई प्रेजेंटेशन किस तरह से बनानी है।
अगर आप PowerPoint से थोड़े बहुत भी वाकिफ हैं तो आप देखेंगे कि PowerPoint 2010 के इंटरफेस में बैक स्टेज व्यू का फर्क है, जिसे हम इस लेसन में कवर करेंगे।
Navigating PowerPoint to create a slide presentation.
PowerPoint में प्रेजेंटेशन बनाने के लिए आप स्लाइड्स का इस्तेमाल करते हैं। एक अच्छी प्रेजेंटेशन के लिए PowerPoint आपको प्रेजेंटेशन में अल्फाज, वीडियो, बुलेट लिस्ट, तसावीर और चार्ट शामिल करने की सहूलत फराहम करता है। इन अज्जा की बदौलत आप एक अच्छी और दिलकश प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। एक प्रेजेंटेशन में आप एक से ज़्यादा स्लाइड शामिल कर सकते हैं और प्रेजेंटेशन को किसी भी वक्त स्लाइड शो प्ले ऑप्शन के ज़रिए आप प्ले कर सकते हैं।
Microsoft के दूसरे सॉफ्टवेयर्स की तरह आपको सबसे ऊपर टाइटल बार नजर आ रही है। इस टाइटल बार के साथ आपको चंद आइकॉन्स नजर आएंगे।
ये क्विक एक्सेस टूल बार कहलाती है। इसमें आपको छोटा सा एरो नजर आ रहा है।
इस एरो को क्लिक करने से एक मेन्यू ओपन हो जाएगी। इस मेन्यू में new, open, save, email, quick print वगैरह की ऑप्शन आपको नजर आएंगी। ये एक तरह से शॉर्टकट मेन्यू है जिसका मकसद PowerPoint की कॉमन टास्क्स को परफॉर्म करना होता है।
आप देखेंगे कि PowerPoint की पुरानी वर्जन्स और 2010 वाले वर्जन में एक मेन फर्क ये है कि ओपन और प्रिंट जैसी कमांड्स रिबन में मौजूद होती हैं। ये इंटरफेस बैक स्टेज व्यू कहलाता है।
द रिबन. रिबन में मुख्तलिफ टैब्स होते हैं। हर टैब में कमांड्स का एक ग्रुप है।
कुछ टैब्स जैसे ड्राइंग टूल्स या टेबल टूल्स जैसी ऑप्शंस हमें इंसर्ट के टैब में मिलती हैं जब हम टेबल्स या इमेजेस पर काम कर रहे होते हैं।
इसके अलावा आप अपने कस्टमाइज्ड टैब्स भी बना सकते हैं जिनमें आप अपनी फेवरेट कमांड्स को ग्रुप करके ऐड कर सकते हैं।
टू कस्टमाइज द रिबन, आइए आपको रिबन को कस्टमाइज्ड करने का तरीका बताते हैं जिसमें आप अपनी मर्जी की कमांड्स को ग्रुप कर सकते हैं। इसके अलावा आप पहले से मौजूद डिफ़ॉल्ट रिबन को भी अपनी मर्जी के मुताबिक कस्टमाइज्ड कर सकते हैं।
रिबन पर राइट क्लिक करें।
कस्टमाइज द रिबन पर क्लिक करें। आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। न्यू टैब पर क्लिक करें। एक नया टैब बन जाएगा, जिसके अंदर नया ग्रुप भी होगा।
इस बात को यकीनी बनाएं कि न्यू ग्रुप की ऑप्शन सिलेक्टेड है।
माउस पॉइंटर के बाएं जानिब कोई एक कमांड सिलेक्ट करें और फिर ऐड की ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके अलावा आप कमांड्स को बराह रास्त ड्रैग करके भी इस ग्रुप में ऐड कर सकते हैं।
जब आप रिबन में कमांड्स को ऐड कर लें तो ओके का बटन क्लिक करें।
याद रखें, अगर आपको अपनी मर्जी की कमांड ना मिल रही हो तो चूज कमांड्स वाली ड्रॉप डाउन लिस्ट को क्लिक करके ऑल कमांड्स वाली ऑप्शन को मुंतखब करें।
To minimize and maximize the ribbon. Microsoft PowerPoint 2010 में रिबन को इस तरह डिजाइन किया गया है ताकि ये यूजर की टास्क के लिए रिस्पॉन्सिव या डायनामिक हो, यानी ये स्क्रीन की रेजोल्यूशन के हिसाब से मिनिमाइज या मैक्सिमाइज किया जा सके।
रिबन के ऊपर इंतहाई दाएं जानिब इस एरो को क्लिक करें। रिबन मिनिमाइज हो जाएगा।
अब रिबन को मैक्सिमाइज करने के लिए इसी एरो को दोबारा क्लिक करें।
जब रिबन मिनिमाइज हो तो आप टैब के ऊपर क्लिक करके रिबन को शो करवा सकते हैं और जब आप इसको इस्तेमाल नहीं कर रहे होंगे तो ये खुद ब खुद गायब हो जाएगा।
The quick access tool bar. Ribbon के बिल्कुल ऊपर क्विक एक्सेस टूल बार होती है। इस क्विक एक्सेस टूल बार में कॉमन कमांड्स होती हैं जिनको आप किसी भी टैब में रहते हुए आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं।
इस टूल बार में पहले से अनडू, सेव और रिपीट की कमांड्स मौजूद होती हैं, लेकिन आप इसमें अपनी आसानी के लिए अपनी मर्जी की कमांड्स को ऐड कर सकते हैं।
To add commands to the quick access toolbar. Quick access toolbar के दाएं जानिब ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें।
अब इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में से इन कमांड्स को सिलेक्ट करें जिन्हें आपने क्विक एक्सेस टूल बार में शामिल करना है।
मजीद ऑप्शंस के लिए मोर कमांड्स की ऑप्शन को सेलेक्ट करें।
Backstage view.
Microsoft PowerPoint में बैक स्टेज व्यू आपको फाइल, ओपनिंग, सेविंग, प्रिंटिंग और शेयरिंग की मुख्तलिफ ऑप्शंस देता है।
ये बैक स्टेज व्यू Microsoft PowerPoint 2007 के Microsoft ऑफिस बटन और PowerPoint के पुराने वर्जन्स की फाइल मेन्यू की तरह है।
ताहम ये सिर्फ एक मेन्यू के बजाय फुल पेज व्यू है जो हमें काम के दौरान आसानी मुहैया करता है।
To get to backstage view, file tab पर क्लिक करें।
आप इन बाएं जानिब वाली कोई भी ऑप्शन चुन सकते हैं।
अपने डॉक्यूमेंट में वापस जाने के लिए दोबारा रिबन पर मौजूद किसी भी टैब पर क्लिक करें।
Creating and opening presentation.
To create a new blank presentation, नई ब्लैंक प्रेजेंटेशन बनाने के लिए
File tab को क्लिक करें।
न्यू को सिलेक्ट करें।
पहले से दस्तयाब टेम्पलेट्स और थीम्स में से ब्लैंक प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट करें। ये ऑप्शन पहले से हाईलाइटेड होगी।
क्रिएट पर क्लिक करें। अब आपके सामने PowerPoint विंडो में ब्लैंक प्रेजेंटेशन ओपन हो जाएगी।
To open an existing presentation. आइए अब देखते हैं कि पहले से बनी हुई प्रेजेंटेशन को किस तरह ओपन करते हैं।
फाइल टैब पर क्लिक करें। ये आपको बैक स्टेज व्यू में ले जाएगा।
अगर आपने हालिया बनाई हुई प्रेजेंटेशन को ओपन करना हो तो इसे रीसेंट वाले फाइल टैब से ओपन करें।
ओपन को सिलेक्ट करें। एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा।
अब जो प्रेजेंटेशन आपने ओपन करनी है इसे सिलेक्ट करें और ओपन पर क्लिक करें। कंपैटिबिलिटी मोड।
बाज़ औक़ात आपको ऐसी प्रेजेंटेशंस में काम करना पड़ सकता है जो PowerPoint की पुरानी वर्जन्स में बनी हो, मसलन PowerPoint 2003 या PowerPoint 2000 वगैरह। इस किस्म की प्रेजेंटेशंस सिर्फ कंपैटिबिलिटी मोड के ज़रिए ओपन हो सकती हैं। कंपैटिबिलिटी मोड उन तमाम नए और एडवांस्ड फीचर्स को डिसेबल कर देता है और बेसिक फीचर्स को इनेबल कर देता है जो उस प्रेजेंटेशन को बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपने कोई प्रेजेंटेशन खोली है जो PowerPoint 2003 में बनी है, तो आप सिर्फ वही टैब्स और कमांड्स इस्तेमाल कर पाएंगे जो PowerPoint 2003 में हैं।
ये देखें, हमने एक प्रेजेंटेशन को कंपैटिबिलिटी मोड में खोला हुआ है। आप देख सकते हैं कि कई नई ट्रांजिशंस इस वक्त डिसेबल हैं और सिर्फ 2003 वाली ट्रांजिशंस दस्तयाब हैं।
इस कंपैटिबिलिटी मोड से निकलने के लिए ज़रूरी है कि आप प्रेजेंटेशन को मौजूदा वर्जन्स में सेव करें।
क्योंकि अगर आप ऐसी एनवायरनमेंट में काम कर रहे हैं जहां बाकी लोग पुराने वर्जन्स में काम करते हैं, तो ये सबसे बेहतर है कि आप प्रेजेंटेशन को कंपैटिबिलिटी मोड में रहने दें ताकि इस प्रेजेंटेशन की एक्सटेंशन फाइल तब्दील ना हो और प्रेजेंटेशन तमाम लोग आसानी से एक्सेस कर सकें।
To convert a presentation, file tab पर क्लिक करें और बैकस्टेज व्यू को एक्सेस करें।
सेव एज कमांड को ढूंढें और सिलेक्ट करें।
आपके सामने सेव एज का डायलॉग बॉक्स ज़ाहिर होगा। लोकेशन को सिलेक्ट करें जहां आपने अपनी फाइल सेव करनी है।
फाइल का नाम दें और सेव को क्लिक कर दें।
सेव एज टाइप में से PowerPoint 97 टू 2003 को क्लिक करें।
आपकी प्रेजेंटेशन नई फाइल टाइप के साथ सेव हो जाएगी।
स्लाइड बेसिक्स। इस लेसन में आप जान जाएंगे कि
किस तरह आपने नई स्लाइड्स को ऐड करना है,
प्रेजेंटेशन लेआउट को कैसे तब्दील करना है,
किसी प्रेजेंटेशन में पहले से मौजूद स्लाइड्स को किस तरह अरेंज करना है
स्लाइड व्यू को कैसे तब्दील करना है।
और स्लाइड्स में नोट्स किस तरह ऐड करने हैं।
PowerPoint स्लाइड्स में टेक्स्ट लिखने के लिए प्लेस होल्डर्स होते हैं।
प्लेस होल्डर्स वो इनपुट एरिया है जो हमें स्लाइड पर डॉटेड बॉर्डर की सूरत में नजर आता है।
इन प्लेस होल्डर्स में हम मुख्तलिफ आइटम्स मसलन पिक्चर्स, टेक्स्ट और चार्ट्स वगैरह इंसर्ट कर सकते हैं।
About slide layouts. PowerPoint slides में प्लेस होल्डर मुख्तलिफ लेआउट्स में अरेंज होते हैं, जिनका इंतखाब आप पहले से बनी हुई स्लाइड्स पर या नई स्लाइड बनाते वक्त कर सकते हैं।
स्लाइड लेआउट की बदौलत आप अपने कंटेंट को मुख्तलिफ तरीकों से अरेंज कर सकते हैं।
इस दी गई मिसाल में जो लेआउट इस्तेमाल किया गया है वो टाइटल एंड कंटेंट लेआउट कहलाता है और इसमें टाइटल एंड कंटेंट किस्म के प्लेस होल्डर्स का इस्तेमाल किया गया है।
हर लेआउट का नाम उसकी किस्म के मुताबिक होता है, इसीलिए आप एक प्लेस होल्डर की तस्वीर देखकर जान जाएंगे कि कौन सा प्लेस होल्डर किस लेआउट में अरेंज होगा।
Customizing slide layout.
किसी एग्जिस्टिंग या पहले से बनी हुई स्लाइड का लेआउट तब्दील करने के लिए।
सबसे पहले आप उस स्लाइड को सिलेक्ट करें जिसका लेआउट आप तब्दील करना चाहते हैं।
अब होम टैब में लेआउट कमांड को क्लिक करें। आपके सामने स्लाइड्स के मुख्तलिफ लेआउट्स आ गए हैं।
अब इस मेन्यू में से अपनी मर्जी का लेआउट पसंद करें और ये देखें स्लाइड आपके मुंतखब करदा लेआउट के मुताबिक तब्दील हो गई है।
गैर ज़रूरी और एक्स्ट्रा प्लेस होल्डर्स को डिलीट करके आप बड़ी आसानी से अपने लेआउट को कस्टमाइज्ड कर सकते हैं।
माउस को उस प्लेस होल्डर के बॉर्डर पर बनी डॉटेड लाइन पर ले जाएं। ये देखें, माउस पॉइंटर की शक्ल कुछ इस तरह क्रॉस एरोज हो जाएगी।
बॉर्डर पर क्लिक करके इसको सिलेक्ट करें।
अपने कीबोर्ड से बैकस्पेस या डिलीट को प्रेस करें। प्लेस होल्डर स्लाइड पर से रिमूव हो जाएगा।
स्लाइड में टेक्स्ट बॉक्स को ऐड करना। टेक्स्ट बॉक्स को स्लाइड में इंसर्ट करके आप स्लाइड्स में टेक्स्ट लिख सकते हैं। इसका तरीका कुछ यूं है।
इंसर्ट टैब में टेक्स्ट बॉक्स की कमांड को सिलेक्ट करें।
आपके कर्सर की शक्ल कुछ यूं तब्दील हो जाएगी।
टेक्स्ट बॉक्स को माउस की मदद से क्लिक करें और माउस पॉइंटर को स्लाइड में किसी भी जगह पर क्लिक करें तो आपको टेक्स्ट लिखने के लिए बॉक्स मिल जाएगा।
To use a blank slide अपने कंटेंट पर मजीद कंट्रोल या इसको कस्टमाइज्ड करने के लिए आप ब्लैंक स्लाइड को तरजीह दें, यानी ऐसी स्लाइड जिस पर कोई प्लेस होल्डर न लगा हो।
लेआउट के मेन्यू में से ब्लैंक स्लाइड की ऑप्शन सिलेक्ट करें।
वर्किंग विद स्लाइड्स नई स्लाइड इंसर्ट करने के लिए
होम टैब पर न्यू स्लाइड की कमांड पर क्लिक करें तो एक स्लाइड लेआउट ऑप्शंस का मेन्यू ओपन हो जाएगा।
जो स्लाइड लेआउट आप चाहते हैं उसको सिलेक्ट करें।
एक नई स्लाइड का आपकी प्रेजेंटेशन में इजाफा हो जाएगा।
एक स्लाइड को इंस्टेंटली ऐड करने के लिए आप सिर्फ न्यू स्लाइड की कमांड पर क्लिक करें। ऐसा करने से उसी लेआउट की स्लाइड आएगी जिस लेआउट पर आप ऑलरेडी काम कर रहे होंगे। इसलिए आप सिर्फ न्यू स्लाइड कमांड के टॉप हाफ पर क्लिक करें।
To copy and paste a slide. Slide copy और पेस्ट करने के लिए स्लाइड्स पैन पर वो स्लाइड सिलेक्ट करें जिसे आपने कॉपी करना हो।
होम टैब पर कॉपी कमांड पर क्लिक करें। यही काम आप सिलेक्टेड स्लाइड पर राइट क्लिक से भी कर सकते हैं।
इस स्लाइड पैन पर क्लिक करें। स्लाइड के बिल्कुल नीचे या दो स्लाइड्स के दरमियान जहां आपने कॉपी की हुई स्लाइड को पेस्ट करना है, आप देखेंगे कि दो स्लाइड्स के दरमियान उफकी या हॉरिजॉन्टल इंसर्शन लाइन जाहिर हो जाएगी।
अब होम टैब पर पेस्ट कमांड पर क्लिक करें। यही काम आप उस हॉरिजॉन्टल इंसर्शन लाइन पर राइट क्लिक से भी कर सकते हैं।
एक से ज्यादा स्लाइड्स को सिलेक्ट करने के लिए कीबोर्ड से कंट्रोल को प्रेस करें और स्लाइड्स को सिलेक्ट करें।
To duplicate a slide. Copy और पेस्ट की बजाय आप इसके मुतबादिल तरीका से भी स्लाइड्स को डुप्लीकेट कर सकते हैं।
डुप्लीकेटिंग स्लाइड्स के जरिए आप अपनी स्लाइड्स को कॉपी कर सकते हैं सिर्फ एक स्टेप में, लेकिन इस तरीके में आप स्लाइड की लोकेशन नहीं सिलेक्ट कर सकते कि किस स्लाइड के बाद यह स्लाइड पेस्ट होगी। अलबत्ता कॉपी होने के बाद ड्रैग करके मतलूबा जगह पर लाया जा सकता है।
जिस स्लाइड को डुप्लीकेट करना हो उसे सिलेक्ट करें।
न्यू स्लाइड पर क्लिक करें।
इस मेन्यू में नीचे डुप्लीकेट सिलेक्टेड स्लाइड्स पर क्लिक करें।
सिलेक्ट की गई स्लाइड की एक डुप्लीकेटेड स्लाइड आ जाएगी।
टू डिलीट अ स्लाइड। जिस स्लाइड को डिलीट करना हो उसे सिलेक्ट करें।
डिलीट या कीबोर्ड से बैकस्पेस को प्रेस करें।
टू मूव अ स्लाइड। जिस स्लाइड को आपने मूव करना हो उसको सिलेक्ट करें।
उस स्लाइड को माउस से होल्ड करते हुए ड्रैग करें और वहां ले जाएं जहां आपने वो स्लाइड मूव करनी है। यहां भी उसी तरह एक हॉरिजॉन्टल इंसर्शन पॉइंट नजर आएगा।
माउस को रिलीज करें तो स्लाइड उस जगह मूव हो जाएगी।
Managing slides and presentations.
About slide views. ये बहुत ज़रूरी है कि आपको मुख्तलिफ स्लाइड व्यूज़ और उनका इस्तेमाल आना चाहिए।
PowerPoint की विंडो में नीचे दाएं जानिब आपको स्लाइड व्यू कमांड्स नजर आएंगी।
नॉर्मल व्यू, ये वो व्यू है जिसमें आप नॉर्मल स्लाइड्स को एडिट कर रहे होते हैं।
आप स्लाइड्स को स्लाइड टैब में मूव भी कर सकते हैं।
स्लाइड सॉर्टर व्यू। इस व्यू में मिनिएचर स्लाइड्स या स्लाइड टैब में छोटी स्लाइड्स को अरेंज किया जाता है।
इस व्यू में आप स्लाइड्स को रीऑर्डर और उनको अपनी मर्जी से एक ही वक्त में अरेंज कर सकते हैं।
ये एक अच्छा व्यू है क्योंकि इस व्यू में आप पर यह वाज़ेह हो जाता है कि प्रेजेंटेशन में तमाम स्लाइड्स अपनी जगह हैं और कोई स्लाइड डिलीट या मिस नहीं हो रही या कोई ऐसी स्लाइड तो नहीं आ रही जो हमने डिलीट कर दी हो।
रीडिंग व्यू। इस व्यू में हमें कंप्यूटर की ज्यादा से ज्यादा स्क्रीन इस्तेमाल करते हुए प्रेजेंटेशन में मौजूद स्लाइड्स का बेहतर प्रीव्यू मिलता है। इंडेंटेशन और लाइन स्पेसिंग दो बहुत अहम फीचर्स हैं जिन्हें इस्तेमाल करके आप स्लाइड पर प्रेजेंटेशन टेक्स्ट की अपीयरेंस को तब्दील कर सकते हैं।
मल्टीपल लेवल लिस्ट को बनाने के अलावा इंडेंटेशन के जरिए हम पैराग्राफ को विजुअली सेट कर सकते हैं।
इस लेसन में आप सीखेंगे कि टेक्स्ट की किस तरह इंडेंटिंग और लाइन स्पेसिंग सेट करते हैं। जब आप किसी पैराग्राफ की इंडेंटिंग करते हैं तो उसकी पहली लाइन की इंडेंटिंग पैराग्राफ की बाकी लाइनों से मुख्तलिफ करते हैं और जब आप टेक्स्ट के साथ बुलेट्स और नंबर्स देते हैं तो इस वक्त इंडेंटिंग लेवल मुख्तलिफ होगा। इसको हम मल्टी लेवल लिस्ट कहते हैं।
इसी तरह लाइन स्पेसिंग से भी आप टेक्स्ट की अपीयरेंस को बदल सकते हैं।
To indent using the tab key. Indenting का एक आसान तरीका कीबोर्ड से टैब की का इस्तेमाल है।
यानी आप टैब की से भी इंडेंटिंग कर सकते हैं।
एक नॉर्मल पैराग्राफ में सिर्फ पैराग्राफ की पहली लाइन को ही इंडेंट किया जाता है, लेकिन नंबर्ड लिस्ट या बुलेटेड लिस्ट की इंडेंटिंग इस तरह की जाती है।
इंसर्शन पॉइंट को पैराग्राफ की पहली लाइन के शुरू में रखें।
टैब की को प्रेस करें, आप देखेंगे कि पैराग्राफ इंडेंट हो गया।
To use the indent commands. अगर आप चाहते हैं कि पैराग्राफ की तमाम लाइनें ऑटोमेटिकली इंडेंट हो जाएं, तो आप होम टैब में मौजूद इंडेंट कीज के जरिए ये काम कर सकते हैं।
लिस्ट्स के लिए इंडेंट कमांड इसी तरह काम करेगी जिस तरह टैब की से इंडेंटिंग करते हैं।
सबसे पहले टेक्स्ट को सिलेक्ट करें।
होम टैब पर जाकर इंक्रीज इंडेंट कमांड पर क्लिक करें या डिक्रीज इंडेंट कमांड पर क्लिक करें।
आपका सिलेक्टेड टेक्स्ट नई इंडेंट सेटिंग के मुताबिक सेट हो जाएगा।
जब आप किसी ऐसे बुलेटेड टेक्स्ट के अंदर टेक्स्ट को सिलेक्ट करके मजीद इंडेंट करते हैं तो इसको मल्टी लेवल लिस्ट कहते हैं।
इस तरह की मल्टी लेवल लिस्ट किसी प्रोजेक्ट की आउटलाइन या तंजीमी ढांचे को शो करने के लिए ज़्यादा मददगार होती हैं। इस मकसद के लिए बेहतर होता है कि आप मुख्तलिफ़ स्टाइल की बुलेट्स इस्तेमाल करें।
फाइन ट्यूनिंग इंडेंट्स। बाज़ औक़ात प्रेजेंटेशन में बहुत अच्छे दर्जे और मल्टी लेवल किस्म की इंडेंटिंग की ज़रूरत होती है।
इस मकसद के लिए PowerPoint में इंडेंट मार्कर्स का इस्तेमाल आपकी प्रेजेंटेशन की इंडेंटिंग को ज़्यादा मुअस्सर बना सकता है।
ये मार्कर्स इंडेंट आपको रूलर पर मौजूद टैब स्टॉप्स पर मिलेंगे।
बाय डिफ़ॉल्ट रूलर हिडन होता है, इसलिए पहले आपको रूलर शो करवाना होगा।
रूलर शो करने के लिए व्यू टैब को सिलेक्ट करें।
रूलर के चेक बॉक्स को क्लिक करें। इस चेक बॉक्स से रूलर शो या हाइड होता है।
कस्टमाइजिंग बुलेट स्पेसिंग। जब लिस्ट्स पर काम कर रहे हों तो PowerPoint आपको बुलेट और टेक्स्ट में स्पेस को एडजस्ट करने की ऑप्शन देता है।
ये एडजस्टमेंट आप फर्स्ट लाइन इंडेंट मार्कर या हैंगिंग इंडेंट मार्कर के ज़रिए कर सकते हैं।
To change bullet spacing lines को सिलेक्ट करें।
रूलर के ऊपर फर्स्ट लाइन इंडेंट मार्कर को ड्रैग करते हुए राइट टू लेफ्ट लेकर जाएं।
इस तरह आप हैंगिंग इंडेंट मार्कर को टेक्स्ट मूवमेंट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, बुलेट्स को मूव किए बगैर।
लाइन स्पेसिंग PowerPoint में आप पैराग्राफ की लाइनों के माबैन फासला भी एडजस्ट कर सकते हैं।
यानी आप अपनी स्लाइड्स में ज्यादा लाइंस ऐड करने के लिए लाइन स्पेसिंग को रिड्यूस या कम करके मजीद टेक्स्ट का इजाफा कर सकते हैं।
इसी तरह आप रीडबिलिटी को बढ़ाने के लिए लाइन स्पेसिंग को ज़्यादा भी कर सकते हैं।
टू फॉर्मेट लाइन स्पेसिंग, जिस टेक्स्ट को फॉर्मेट करना हो उसको सिलेक्ट करें।
होम टैब पर मौजूद पैराग्राफ ग्रुप में लाइन स्पेसिंग कमांड को क्लिक करें।
ड्रॉप डाउन मेन्यू में अपनी पसंद या ज़रूरत के मुताबिक लाइन स्पेसिंग को सिलेक्ट करें।
अगर आप मज़ीद बारीकी या प्रिसीजन से लाइन स्पेसिंग को एडजस्ट करना चाहते हैं तो ड्रॉप डाउन मेन्यू में लाइन स्पेसिंग ऑप्शंस को सिलेक्ट करें।
आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। इस डायलॉग बॉक्स की मदद से आप पैराग्राफ स्पेसिंग की फाइन ट्यूनिंग कर सकते हैं।
ये वो स्पेसिंग है जो हर पैराग्राफ के शुरू और आखिर की लाइन स्पेसिंग होती है।
होम टैब के पैराग्राफ ग्रुप में आपको मुख्तलिफ ऑप्शंस नजर आएंगी, जिनमें bullets and numbering, text direction, text alignment, columns और कन्वर्ट टू स्मार्ट ग्राफिक्स वगैरह हैं। प्रेजेंटेशन नोट्स फॉर प्रेजेंटर। अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में प्रेजेंटर के लिए नोट्स किस तरह ऐड किए जाते हैं।
इसके लिए आपको स्लाइड पैन के नीचे एक और पैन नजर आ रहा है, जहां पर क्लिक टू ऐड नोट्स लिखा हुआ है।
जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो वो जगह ब्लैंक हो जाती है।
इस जगह हम वो नोट्स लिख सकते हैं जो कि प्रेजेंटर प्रेजेंटेशन देते हुए इस्तेमाल कर सकता है। नंबर द स्लाइड्स। अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड को नंबर किस तरह लगाते हैं।
इसके लिए हम इंसर्ट के टैब पर क्लिक करते हैं।
इंसर्ट के टैब में हमें स्लाइड नंबर की कमांड नजर आ रही है।
जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने एक बॉक्स ओपन हो जाता है जिसमें हमें दो टैब्स स्लाइड और नोट्स एंड हैंडआउट्स के नाम से नजर आ रहे हैं।
इसमें से हम स्लाइड के टैब पर क्लिक करते हैं जिसमें हमें मुख्तलिफ ऑप्शंस नजर आ रही हैं, मसलन date and time, footer, slide number वगैरह।
और इनके शुरू में एक बॉक्स भी है। इसमें हमें स्लाइड नंबर वाले बॉक्स को क्लिक करना है।
जैसे ही हम स्लाइड नंबर पर क्लिक करते हैं तो इस बॉक्स में एक टिक मार्क आ जाता है। इसके बाद हम अप्लाई के बटन पर क्लिक करते हैं। ये देखिए, जैसे ही हमने अप्लाई के बटन पर क्लिक किया है, हमारी स्लाइड पर नंबर लग गया है। इस तरह हम मुख्तलिफ स्लाइड्स को नंबर्स लगा सकते हैं।
Bullets and numbering. Home tab में पैराग्राफ ग्रुप में इस ऑप्शन के जरिए आप टेक्स्ट को लेफ्ट, राइट और अलाइनमेंट जस्टिफाई कर सकते हैं।
बाय डिफॉल्ट ये अलाइनमेंट सेंटर पर सेट होती है। ये देखें, हम प्लेस होल्डर में मौजूद टेक्स्ट की अलाइनमेंट देखें तो वो हमें सेंटर अलाइन नजर आता है।
अब जब हम लेफ्ट अलाइन करें तो टेक्स्ट लेफ्ट की तरफ मूव कर जाता है। राइट अलाइन से टेक्स्ट दाएं जानिब मूव कर जाएगा और जस्टिफाई से प्लेस होल्डर में लिखा गया टेक्स्ट उस प्लेस होल्डर की मुकर्रर करदा स्पेस के अंदर एडजस्ट हो जाता है।
जस्टिफाई की ऑप्शन उस वक्त काम आती है जब स्लाइड में टेक्स्ट ज़्यादा हो।
कॉलम्स की ऑप्शन के ज़रिए हम स्लाइड में कॉलम्स के अंदर टेक्स्ट लिख सकते हैं।
कन्वर्ट टू स्मार्ट ग्राफिक्स की ऑप्शन के ज़रिए हम टेक्स्ट को ग्राफिकल फॉर्म में तब्दील करके अपनी स्लाइड्स को मज़ीद जाज़िब नज़र बना सकते हैं।
ये देखें, एक सादा तरीके से लिखा गया टेक्स्ट कितनी खूबसूरत और मुख्तलिफ शेप्स में तब्दील हो रहा है।
अप्लाइंग अ थीम।
थीम एक बाय डिफ़ॉल्ट कलर कॉम्बिनेशन के साथ मुख्तलिफ फॉन्ट्स, इफ़ेक्ट्स और सेटिंग्स का मजमुआ है। पावर पॉइंट में भी कई थीम्स आपको मिलेंगे जिनको इस्तेमाल करके आप अपनी प्रेजेंटेशन की आउटलुक को तब्दील कर सकते हैं। इस लेसन में हम थीम्स और उनको अप्लाई करने के बारे में सीखेंगे।
असल में जब आप PowerPoint को खोलते हैं तो भी आप पहले से तयशुदा थीम पर ही काम कर रहे होते हैं।
ये देखें, ये PowerPoint का पहले से मुकर्रर करदा थीम है, जिसमें बैकग्राउंड सफ़ेद, फॉन्ट कैलिब्री और काले रंग का टेक्स्ट सेट है।
थीम्स को किसी भी वक्त अपनी ज़रूरत के मुताबिक तब्दील या अप्लाई किया जा सकता है।
थीम एलिमेंट्स, थीम के अनासिर या हिस्से। PowerPoint का हर थीम बशमूल डिफ़ॉल्ट थीम के मुख्तलिफ अनासिर पर मुश्तमिल होता है। वो ये हैं।
थीम का रंग, theme fonts, shape styles।
Why use theme elements? हम थीम के अनासिर क्यों इस्तेमाल करते हैं? जब आप थीम एलिमेंट्स को इस्तेमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी प्रेजेंटेशन कितनी खूबसूरत और जाज़िब नज़र बन जाएगी।
इस तरह आप अपनी प्रेजेंटेशन पर कम वक्त में ज़्यादा अच्छे अंदाज में काम कर सकते हैं।
जब आप थीम तब्दील करें तो तमाम एलिमेंट्स खुद ब खुद अपडेट हो जाएंगे और उसी थीम के मुताबिक सेट हो जाएंगे।
यूं आप चंद क्लिक्स की मदद से अपनी प्रेजेंटेशन की लुक चेंज कर लेते हैं।
याद रखें, प्रेजेंटेशन के रंग और टेक्स्ट के फॉन्ट्स तभी तब्दील या अपडेट होंगे जब आप थीम के डिफ़ॉल्ट कलर को इस्तेमाल करेंगे।
अगर आप स्टैंडर्ड कलर या फॉन्ट इस्तेमाल करें तो आपका कलर या टेक्स्ट तब्दील नहीं होगा। ये उस वक्त फ़ायदेमंद होगा जब आप लोगो या कोई टाइटल बना रहे हों जिनको अमूमन तब्दील नहीं किया जाता।
थीम के तब्दील होने का असर स्लाइड लेआउट पर भी पड़ता है।
अगर आप प्रेजेंटेशन स्टार्ट करने से पहले कोई थीम मुंतखब करते हैं तो आप बड़ी आसानी से इस मुंतखब करदा थीम में रहते हुए काम कर सकते हैं।
अगर आप प्रेजेंटेशन बनाने के बाद थीम तब्दील करते हैं तो चूंकि आपका टेक्स्ट, प्लेस होल्डर्स और तसावीर की फॉर्मेटिंग बदल जाएगी, इसलिए हो सकता है आपको थोड़ी बहुत अपनी मर्जी से मॉडिफिकेशन या तरमीम करनी पड़े।
अप्लाइंग थीम्स डिज़ाइन टैब में जाएं।
थीम ग्रुप को तलाश करें। हर इमेज एक थीम की नुमाइंदगी करता है।
यहाँ मौजूद ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें। आपको मजीद थीम ऑप्शन नजर आएंगी।
अपने माउस पॉइंटर को किसी भी थीम के ऊपर लेकर जाएं तो आपको उस थीम का लाइव प्रीव्यू अपनी प्रेजेंटेशन में नजर आएगा। यहां आपको इस थीम का नाम भी नजर आ रहा है।
अब इस थीम पर क्लिक करें। आपका मुंतखब करदा थीम आपकी प्रेजेंटेशन पर अप्लाई हो गया है।
इंसर्टिंग इमेजेस।
प्रेजेंटेशन में तसावीर ऐड करने से आपकी प्रेजेंटेशन और अट्रैक्टिव हो सकती है। तसावीर, क्लिप आर्ट और स्क्रीनशॉट्स अपनी प्रेजेंटेशन में ऐड करने से आपकी प्रेजेंटेशन देखने वालों के साथ बेहतर तरीके से कम्युनिकेट कर सकती है। इस लेसन में आप सीखेंगे कि प्रेजेंटेशन स्लाइड्स में तसावीर, स्क्रीनशॉट, क्लिप आर्ट और वीडियो किस तरह लगा सकते हैं।
To insert an image from a file, insert tab को मुंतखब करें।
पिक्चर कमांड पर क्लिक करें।
अपने पसंदीदा इमेज का इंतखाब करें और इंसर्ट पर क्लिक करें।
मुंतखब करदा पिक्चर आपकी स्लाइड पर इंसर्ट हो जाएगी।
इसी तरह आप किसी फाइल में से भी कोई तस्वीर मुंतखब करके अपनी प्रेजेंटेशन के प्लेस होल्डर में लगा सकते हैं।
To locate clip art, insert tab को सिलेक्ट करें।
इमेजेस के ग्रुप में क्लिप आर्ट को क्लिक करें।
क्लिप आर्ट की ऑप्शंस आपके डॉक्यूमेंट के दाएं जानिब जाहिर हो जाएंगी।
कीवर्ड या अपना मतलूबा लफ्ज सर्च के टेक्स्ट बॉक्स में टाइप करें, यानी उस मुतालिका फील्ड से मुताबिक इमेज को सर्च करें जो आप इंसर्ट करना चाहते हैं।
अब ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें, जहां आपके सर्च करदा रिजल्ट्स शो हो रहे हैं।
अब इन रिजल्ट्स में से आपको जो मीडिया नहीं चाहिए उसको डीसेलेक्ट कर दें।
अगर आप office.com के क्लिप आर्ट को भी अपनी सर्च का हिस्सा बनाना चाहते हैं तो इंक्लूड office.com के मार्क को चेक करें, वरना यह आपको सिर्फ आपके कंप्यूटर में से सर्च करके देगा।
गो पर क्लिक करें।
To insert clip art clip art के पैन पर अपने सर्च किए गए क्लिप आर्ट्स को रिव्यू करें।
अपने मतलूबा इमेज को सिलेक्ट करें।
मुंतखब करदा क्लिप आर्ट आपकी स्लाइड में इंसर्ट हो जाएगा।
इसी तरह आप किसी फ़ाइल में से भी क्लिप आर्ट को इंसर्ट कर सकते हैं।
यूज ए स्लाइड मास्टर अब हम आपको बताते हैं कि एक स्लाइड मास्टर को किस तरह बनाते हैं।
इसके लिए हम व्यू के टैब पर क्लिक करते हैं।
व्यू के टैब में आपको स्लाइड मास्टर के नाम से एक ऑप्शन नजर आ रही है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने मास्टर स्लाइड आ जाती है।
मास्टर स्लाइड में हम अपनी तमाम स्लाइड्स की सेटिंग्स कर सकते हैं।
यानी हर स्लाइड का टाइटल किस तरह का हो, इसमें बुलेट्स या नंबरिंग का स्टाइल किस तरह का हो, या हर स्लाइड का बैकग्राउंड किस तरह का हो।
हम जो भी title, background, bullets and numbering का स्टाइल और स्लाइड के दूसरे कंटेंट्स स्लाइड मास्टर में रखेंगे, वही हमारी बाकी तमाम स्लाइड्स पर अप्लाई हो जाएँगे।
मसलन हम इसमें टाइटल को बोल्ड करते हैं और इसका कलर ब्लू कर देते हैं।
और इसके बाद रिबन में मौजूद क्लोज मास्टर व्यू के बटन पर क्लिक करते हैं। इस बटन पर क्लिक करने से स्लाइड मास्टर का व्यू खत्म हो जाता है।
गौर करें कि आपके सामने जो स्लाइड है इसका टाइटल इसी कलर यानी ब्लू में है जो कि हमने स्लाइड मास्टर में किया था।
अब हम एक और स्लाइड इंसर्ट करते हैं। ये देखिए, इसके टाइटल का कलर भी ब्लू ही है।
ये इस वजह से है क्योंकि हमने स्लाइड मास्टर के टाइटल का कलर ब्लू किया हुआ है जो कि तमाम स्लाइड्स पर अप्लाई हो गया है।
यानी स्लाइड मास्टर के जरिए हमें ये काम हर बार नहीं करना पड़ता, बल्कि एक ही बार हम इसको सेट कर सकते हैं।
इस तरह से हम स्लाइड मास्टर के जरिए बाकी तमाम स्लाइड्स के कंटेंट्स को सेट कर सकते हैं।